हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ सुधीब और आप देख रहे हूँ फ्री नॉलेज गेंड का वीडियो हम लोग इस चैनल पे अकाउंटिंग, टैली, जीसटी, इंकम टैक्स और अधार नॉलेज़ेबल टॉपिक के उपर वीडियो अपलोड करता हूँ अगर आपको भी किसी टॉपिक के उपर वीडियो चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नीचे कमेंट बॉक्स पे आपका टॉपिक टाइप कर दीजिए और आज का जो टॉपिक है उपनिस्टार भेंकड़स बाबुजी ने रिक्वेस्ट किया था कि अगर कोई होटल फूड या रेस्टूरेंट्स में जो फूड्स दिखता है तो उसमें क्या होता है कि उसका जो GST है GST हम लोग पर्चेस करने का टाइप GST देते हैं तो उस GST का इन्पुट टैक्स केरिडिट नहीं मिलता है तो उस केसमें टैली में उसका कैसे एंट्री होगा उसको कैसे एंट्री करना पड़ेगा GSTR 2 या GSTR 3 वी में कैसा आएगा वो चीज आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगा तो चलिए आते हैं टैली पे तो टैली पे यहाँ पे देखिए मैंने दो एंट्री अल्रेडी करके रखे हैं आपको दो एंट्री पहले दिखा देता हूं तो देखिए यह है एक पर्चेस का एंट्री तो देखिए पार्टी नेम यहाँ पे मैंने दाल दिया है जैसे कि food supplier बोलके डाल दिया है पर्चेस लेजर ले लिए है और यहाँ पे देखिए जैसे कि भेज पैटिस बोलके एक आइटेम हम लोग लिए है इसका quantity है 10 pieces और इसका rate है 25 रूपिस तेक है उसके बाद इसका GST कितना बनता है देखिए CGST बना है 6.25 रूपिस और SGST बना है 6.25 रूपिस यह इसके उपर 5% GST है और अगर इसका GST आप देखना चाहते है तो Alt A प्रेस करके इसका GST कैसे calculate हुआ है यहाँ पर आप देख सकते है तो यह हो गया purchase entry और यहाँ पर देखिए sale का एक entry मैंने लिया है यहाँ पर देखिए party में मैंने cash डला है क्योंकि इस business में ज्यादा तर cash sale होता है इसलिए मैं यहाँ पर cash दे दिया हूँ आप party चाहे तो दे सकते हैं और यहाँ पर देखिए page patties लिये हैं और यहाँ पर 10 pieces sell कर रहे हैं जिसका rate है 30 rupees पर pieces का 30 rupees है और यह है included of tax यह tax included है 30 rupees तुसलिए tally ने क्या किया है यहाँ पर automatic इसका back calculation करके पर pieces का rate देखिए है आपर बता दिया है 28.57 rupees और उसके बाद यहाँ पर देखिए हम लोग इसके उपर एक service charge add किया है आपका business में इसा कोई charge है तो charge add कर सकते हैं या भी नहीं adds कर सकते हैं service charge लिए है 20 rupees और यहाँ पर देखिए जो gst calculate हुआ है cgst हुआ है 7.64 rupees और sgst 7.64 rupees और यह जो gst calculate हुआ है यह देखिए item का जो amount है plus services का जो amount है दोनों मिला के उसके उपर यह gst charge किया है ठीक है normal case में क्या होता है जब आप किसी ऐसे laser create करेंगे service charge तो आप जैसे कि यहाँ पर 20 rupees दिये हैं तो gst calculate करने के time यह gst इसके उपर नहीं होगा calculate ठीक है तो उसके लिए क्या करना परेगा जैसे कि मैं service charge इसको rewrite करता हूँ यहाँ से control interface करता हूँ तो देखिए जब service charge का आप laser create करेंगे तो यहाँ के देखिए is gst applicable अगर आप इसको not applicable करते हैं और इसको ऐसे ही save कर देते हैं तो क्या होगा तो gst जो calculate होगा service charge के उपर calculate नहीं होगा सिर्फ item के rate के उपर या item जो amount है उसके उपर calculate हो जाएगा तो इसके उपर भी gst लगाने के लिए आपको क्या करना परेगा यहाँ पर not applicable देना परेगा और यहाँ पर देखिए include in accessible value calculation for gst यहाँ पर आपको लेना परेगा और इसको save कर दीजे और यह आप goods या service या both आप कुछ भी ले सकते हैं यह जैसे कि service है यह service ले सकते हैं या आप both पर भी डाल सकते हैं और इसको save कर दीजेगा तो ऐसे करके इस laser को create करेंगे तो ही यह service stretch के उपर भी यह gst automatic cut कर लेगा अब देखिए tally का जो normal rule से वो क्या होता है कि sale में जो हम लोगों का यहाँ पर gst बनता है ठीके इस gst से क्या करेगा जब हम लोग purchase किये थे उसका जो value है वो क्या करेगा tally less करके आपको balance rate में बता देगा कि कितना आ रहा है और वो ही balance आपको क्या करना है government को pay करना है जैसे कि यहाँ पर देखिए cght 7.64 और sght 7.64 tally क्या करेगा इस से minus कर देगा क्या minus करेगा यहाँ पर देखिए 6.25 और 6.25 दोनों यह दोनों क्या करेगा tally minus कर देगा तो चलिए देख लेते हैं balance rate पर आईए यहाँ पर देखिए duties and taxes में देखिए यहाँ पर कितना आ रहा है 2.78 रूपिस यानि कि cght आ रहा है 1.39 रूपिस और sght आ रहा है 1.39 रूपिस और यह कैसे आ रहा है देखिए एंटर दीजिए तो यहाँ पर देखिए जब sale किये थे तब cght कितना हम लोग customer से collect किये है 7.64 रूपिस और जब हम लोग purchase किये थे तब कितना हम लोग दिये थे देखिए यहाँ पर 6.25 रूपिस और यह जो अभी 6.25 रूपिस है इस industry में इस जो fooding business है जो restaurant है इसमें क्या होगा GST law में है कि इसका input आपको credit नहीं मिलेगा तो यह 6.25 क्या करना है हम लोग को यह credit नहीं मिलेगा तो इसके लिए क्या करना है तो आपको तो क्या करना है यहां पर आपको तो टोटली 7.64 रूपिस दे देना है लेकिन टेली क्या कर रहा है यह 6.25 रूपिस आपको माइनास करके 1.39 रूपिस आपको बता रहा है तो इसको कैसे करेंगे तो उससे पहले आपको मैं यहां पर एक report देखाना चाहूंगा यह G-STIER 1 में क्या आएगा G-STIER 1 में आप जो S artists के थे उसका यह figure यहां पर आ रहा है और G-STIER 2 में क्या आएगा G-STIER 2 में देखिए आप जो purchase किये थे थे यहां पर आ गया B2B invitation में यहां गया ठीक है और यहांपर देखिए और एक GSTR 2 में यहां पर देखिया ITC Reversal बोलके जो option है यहां पर देखिये कुछ नहीं आ रहा है जिलो आ रहा है ठीक है और उसके बाद आप GSTR 3B में आ जाईए तो देखिये GSTR 3B में जो भी रिपोर्ट होगा यह यहां करा रहा है Output Supplies and Inverse Supplies यहां पर देखिये Eligible ITC बोलके यह 12.5 रुपीज यह 12.5 रुपीज कौन सा है जब आप Purchase किये थे 6.25 CGST और 6.25 SGST यह टोटल मिलागा 12.5 जिडो लिकिन यह 12.5 जिडो इस पैसे का तो हम लोगो को क्रेडिट नहीं मिलेगा तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको एक Entry करना पड़ेगा तो उसके लिए आप यहां पर आ जाईए Accounting Vurchase पे यहां से आप आ जाईए Journal Vurchase पे Date डाल दीजिए उसके बाद क्या करना है यहां पर दीए राहिक्ट साइट पर यहां पर Stat Adjustment लिखा हुआ है यहां तो फिर आप Alt J प्रेस कीजिए तो दीए Stat Adjustment का यह आ गया है यहां पर क्या करना है Type of Duty आपको GST लेना है और Nature of Adjustment आपको यहां पर लेना है Reversal of Input Tax Credit ठीक है यह Input Tax Credit हम लोग नहीं मिलेगा और यहां पर Additional Details पर आप यहां पर आदास डाल दीजिए तो दीए करने के बात देखें यहां पर उपर पर यह आ गया Used for Reversal of Input Tax Credit और Additional Details आदास यह आ गया अब क्या करना है आपको यहां पर डेविट डेविट किसको करेंगे यहां पर आपको एक laser खुलना परेगा यहां से Alt-C प्रेस किजिए और यहां पर आप लेजर खुल लीजिए GST on Food या तो भी आप जो चाहते हैं वही चीज़ आप यहां पर लिख सकते हैं और इसको क्या करना है अंडर दे देना है इंडिड़िट गया है पर इसको करेंगे और यह जीज़ता है , यह तो इसको डेबिट कितना करेंगे IMPACT एपहरी ही यहां पर देहें कितना अपर कितना क्रेदिट नहीं aż करकूर है 12.50 रुपीज जो की CGST है 6.25 और SGST है 6.25 यह मैंने एक इन्वाइस के लिए आपको बताया है लेकिन आपके बिजनेस के लिए जितना भी पर्चेस इन्वाइस होगा जिस जिस में आपको इसको इन्वाइस के लिए ले लेला है और वहीं अमाउंट आपको यहाँ पर देना है तिहां पर जो टोटल जीस टी है 12.50 दियांँ अब देखिए क्रेडिट किसको करना है CGST CGST को क्रेडिट करना है कितना करना है वहाँ पर पर पर्चेस करने का टाइम कितने हम लोग दिया थे 6.25 ठीक है उसके बाद next इसको CGST को क्रेडिट करना है इसको भी कितना करना है 6.25 अब इसको सेब कर देना है तो देखिए यह एंट्री पास करने से क्या होगा बैलन सीट पर आईए तो देखिए यहां पर डिटिस और टैक्स पे 50.28 रूपिस आगया तो यह 15.28 रूपिस कहां से आया यह जब आपने कस्टुमर को सेल किये थे तो उस टाइम कस्टुमर से आप जितना GST लिये थे वही फिगर यहां पर देखिया आया है जिसका CGS्ट ए 7 7.64 रूपिस और GST ए 7.64 रूपिस तो यहीं आमांट आपको गर्मेंट को पे करना है अब आते हैं GST रिंपोर्ट पर GST रिंपोर्ट पर क्या आता है डिस्पले पर आईए इसे यहां पर कुछ चेंज नहीं हुआ क्योंकि GST रिंपोर्ट आता है तो इसलिए यहां पर कुछ चेंज नहीं हुआ है तो अब यहां से आ जाएए GSTR 2 में तो GSTR 2 में देखिए यहाँ पर था ITC Reversal देखिए यहाँ पर आ गया जो पहले आपको दिखाया थे यहाँ पर कुछ नहीं था तो यहाँ पर देखिए एक Invoice और यहाँ पर 12.50 रूपिस यहाँ पर आ गया ITC Reversal यानि कि इसका credit आपको नहीं मिलेगा ठीक है अब इसके बाद आप GSTR 2 फाइल कर सकते हैं और यहाँ पर देखिए GSTR 3B अब देखिए GSTR 3B में यहाँ पर पहले आपको जो अब दिखाये थी यहाँ पर देखिए eligible ITC Reversal 12.50 रूपिस यहाँ पर था क्योंकि वो tally automatic calculate करके रखते हैं वो कर देता है लेकिन जिस-जिस case में हम लोग ITC नहीं मिलेगा तो उस case में हम लोग ऐसे journal पर एक entry पास कर देंगे तो उसके बाद देखिए यहाँ पर GSTR 3B में यह नहीं रहेगा तो उमीद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया है और यह जो ITC का जो भी input नहीं मिलना वाला है उसके लिए क्या entry करना परेगा यह भी आपको अच्छे तरह से समझ में आ गया है अगर कोई आपको problem है या फिर कोई question है तो आप नीचे comment box पे पूछ सकते हैं मैं उसका reply आपको कर दूँगा और यह वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लेज लाइक कर दीजिए दोस्तों के साथ share कर दीजिए और मेरे इस चैनल को free knowledge gain को जुनिल आपको सबसे पहले मिल जाएगा तो दोस्तों आज अहीं तक keep smiling keep learning and keep growing जापको कर दोस्तों